हेलो बच्चों, आप लोगों के लिए बेहद महत्वपूर्ण सूचना। ये सूचना एक ऑनलाइन कोर्स के बारे में है, जो कि ISRO के द्वारा करवाया जा रहा है। ये ऑनलाइन कोर्स ISRO करवा रहा है तो ज़ाहिर सी बात है space technology से संबंधित होगा, अंतरिक्ष विज्ञान से संबंधित ये कोर्स होगा और ये कोर्स बेहद आपके लिए जानकारी से भरा हुआ रोमांचक कोर्स होगा, जो कि आपकी जो गर्मी की छुट्टियाँ हैं, इसका सदुपयोग आप इस कोर्स को करके कर सकते हैं। इसकी रजिस्ट्रेशंस अभी चल रही हैं। ये कोर्स 6 जून से 5 जुलाई तक चलेगा और ये कोर्स स्कूल के बच्चों के लिए है, स्कूल के विद्यार्थियों के लिए ये कोर्स है। ये course Indian Space Research Organisation ISRO करवा रही है। तो जब ISRO ये कोर्स करवा रही है तो ज़ाहिर सी बात है कि space technology से संबंधित ये कोर्स है और ISRO के बारे में आप जानते ही हैं कि ये भारत की एक रिसर्च ऑर्गेनाइ स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, जिसकी कई माइलस्टोन्स इसने अब तक हमारे इस ऑर्गेनाइजेशन ने अब तक अचीव कर लिए हैं, जिसमें सैटेलाइट लॉन्चिंग से लेकर के सैटेलाइट ऑपरेशंस और कई तरह की तमाम अंतरिक्ष से संबंधित जो अचीवमेंट्स हैं वो इसके नाम दर्ज हैं। रिमोट सेंसिंग के कई सारे सैटेलाइट्स ISRO ऑपरेट करता है जिसको हम Indian Institute of Remote Sensing कहते हैं, जिसका जो प्रयोग है सैटेलाइट्स का सर्विलांस के लिए किया जाता है, स्पेशियल टेक्नोलॉजी के लिए किया जाता है। तो इससे संबंधित ये कोर्स रहेगा और ये कोर्स जो है मूक के माध्यम से होगा। तो मूक एक ऑनलाइन कोर्स मैनेजमेंट एक टेक्नोलॉजी है जिसको मासिव ओपन ऑनलाइन कोर्स बोला जाता है और शॉर्ट में इसको मूक बोलते हैं। तो ये जो ISRO के द्वारा कोर्स बच्चों को करवाया जा रहा है, ये मूक टेक्नोलॉजी के माध्यम से करवाया जाएगा। और ये क्या होगा? Overview of space science and technology. ये जो कोर्स का टाइटल रहेगा आपका, ये है overview of space science and technology. किसके लिए है? स्कूल के बच्चों के लिए है ये, only for school students. The objective of the this online course is to provide knowledge and awareness to school students on various aspects of space science and technology. तो जो इसका मकसद है ISRO का इस कोर्स को करवाने का, वो ये है कि जो हमारे स्कूल के विद्यार्थी हैं वो जागरूक हों space technology के बारे में, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के बारे में उन्हें जागरूक किया जाए, यही इस कोर्स का ऑब्जेक्टिव है। During this course the technical session will be delivered by eminent space scientists of India. अब जाहिर सी बात है कि एक बहुत बड़ी रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन इस कोर्स को करवा रही है, तो जो कोर्स के ट्रेनर होंगे, आपके जो कोचेस होंगे, वो एमिनेंट तो होंगे ही, जाहिर सी बात है। तो आपको बहुत ही जो एक अपॉर्चुनिटी है, एक अवसर है आपको बहुत अच्छी जानकारी हासिल करने का स्पेस रिसर्च के बारे में, अंतरिक्ष विज्ञान के बारे में। और ये जो कोर्स है, ये कोर्स रहेगा 10 साल की उम्र के बच्चों के लिए और इससे ज़्यादा 10 से ज़्यादा की जो उम्र के बच्चे हैं उनके लिए ये कोर्स रहेगा। तो this is the only criteria to register in this course that you should be a school student and your age must be ten year और मोर देन टेन ईयर। तो आप एक स्कूल के विद्यार्थी हैं और आपकी उम्र 10 वर्ष या 10 वर्ष से ज़्यादा है तो आप इस कोर्स में रजिस्टर कर सकते हैं। ये 10 घंटे का आपका ऑनलाइन कोर्स रहेगा, वीडियो सेशंस इसके। ये एक लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू इसकी ई क्लासेस ली जाएंगी और कोर्स को कंप्लीट करने के बाद क्विज़ होगा जिसके आधार पर आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा कोर्स के कंप्लीट होने का। कोर्स में रजिस्टर करने का जो प्रोसीजर है वो है कि आपको इस वेबसाइट पर जाना है, ISRO की जो आधिकारिक वेबसाइट है I sat I I R S dot gov dot in और slash MOOC dot P H P. आप गूगल पर सर्च करेंगे ISRO free course for school students तो भी आपको ये लिंक जो है मिल जाएगा। आपको ये ध्यान रखना है कि आपने इस वेबसाइट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको इंटरफेस मिलेगा। इंटरफेस किस तरह से होगा मैं थोड़ी सी आपको जानकारी दे दूं ताकि रजिस्टर करने में आपको समस्या ना आए। जैसे आप इस वेबसाइट को खोलेंगे तो आपको इस तरह से ये इंटरफेस मिलेगा और आपको क्या करना है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। तो ये आप देख रहे हैं कि 17 मई से ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो शुरू हुए हैं और कब से कोर्स शुरू होगा, ये कोर्स 6 जून से शुरू होगा और 5 जुलाई तक चलेगा ये कोर्स। तो आपको क्या करना है, अभी समय रहते ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है और इस तरह से ये आपको एक फॉर्म फिल करना है। तो इस फॉर्म की जो मैंडेटरी जो फील्ड्स हैं वो आपका नाम होगा, आपके पिता का नाम, माता का नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, मेल हैं फीमेल हैं, आपका फ़ोन नंबर, ये सारी मैंडेटरी है। इसमें स्टार लगा हुआ है तो इसका मतलब है कि आपको ये फिल करनी है फील्ड, तभी आप इस फॉर्म को सबमिट कर पाएंगे। आपकी ईमेल आईडी, ये सारी चीज़ें जो वर्किंग हो, मोबाइल नंबर, आपका ईमेल आईडी, ये चेक करके डालना है कि आपका एक्टिव जो ये कॉन्टैक्ट है वो यहाँ पर सबमिट हो। आपके स्कूल का नाम, स्कूल किस जगह पर है, किस गांव में है, आप वो गांव में है तो रूरल एरिया में है तो गांव का नाम, शहर में है तो शहर का नाम डालेंगे। यहाँ पर पिन कोड डालेंगे, यहाँ पर आप स्कूल का एड्रेस डालेंगे।
इसके बाद यहाँ पर आएगा स्कूल का नाम, कौन सी क्लास में आप पढ़ते हैं, आपके स्कूल की ईमेल आईडी और स्कूल का फ़ोन नंबर। यहाँ पर आपकी फ़ोटो लगेगी, पासपोर्ट साइज़ आपने स्कैन करके यहाँ पर इसको अपलोड करना होता है। और यहाँ पर ये जो कैप्चा है ये आपने यहाँ पर एंटर करना है। जैसे इस टाइम है X J one R W, तो ये आपने यहाँ पर एंटर करना है। तो ये प्रोसीजर है इसको फिल करने का और उसके बाद आपने इसको सबमिट करना है। जैसे आप इसको सबमिट कर देंगे तो आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो हो जाएगी। तो इस तरह से ये प्रोसीजर है इसको रजिस्टर करने का। तो मेरी आपको एडवाइस है कि इस कोर्स को ज़रूर करें, ये अपने आप में एक बहुत ही आपके लिए जानकारी से भरा हुआ कोर्स रहेगा, तो इसको ज़रूर करें आप। धन्यवाद बच्चों। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाने की कोशिश करें ताकि ये जानकारी समय रहते ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंच सके। और जो ISRO का मिशन है कि एक जागरूकता अभियान उन्होंने चलाया है अंतरिक्ष विज्ञान से संबंधित, तो ये जागरूकता अभियान जो उनके द्वारा चलाया गया है ये ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंच सके। तो समय रहते बच्चे इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकें, इसके लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर जो भी आप यूज़ करते हैं। धन्यवाद।